Hello everyone, this is Avinash from AERONS India. आज हम बात करेंगे D S P four zero eight zero audio processor के बारे में। ये एक 4 in 8 out audio processor है। इसमें FIR filter available है। D S P four zero eight zero की front panel, WiFi antenna port, U S B to P C U S B port, 4 input का एल ई डी इंडिकेटर और उनका म्यूट और सिलेक्शन स्विच, 8 आउटपुट का एल ई डी इंडिकेटर और उनका म्यूट और सिलेक्शन स्विच। ये डिस्प्ले, मेनू अप और down button, recall button, save और एंटर बटन, ये कॉजर का लेफ्ट और राइट बटन और ये है parameter knob. D S P four zero eight zero की back panel, power on off switch, power socket, R S two three two jack, R S four eight five in और आउट जैक, 8 आउटपुट का XLR jack, 4 input XLR jack. चलिए जानते हैं D S P four zero eight zero में प्रोग्रामिंग सेट कैसे करें। तो पहले उसको ऑन करते हैं। ये अभी ऑन हो गया है और डिस्प्ले में AERONS India D S P four zero eight zero लिख के आया है। कोई भी चैनल की म्यूट और सिलेक्ट बटन को हम एक बार प्रेस करेंगे तो ये चैनल म्यूट हो जाता है और दोबारा प्रेस करने से वो अनम्यूट हो जाता है। प्रोग्रामिंग सेट करने के लिए इस बटन को 3 सेकंड प्रेस करके रखना पड़ता है। तो अभी वो जो भी चैनल को हमने सिलेक्ट किया है वो आउटपुट 2, जैसे कि हमने आउटपुट 2 कर किया है तो आउटपुट 2 का सिलेक्ट हो गया है। तो इसे भी हम आउटपुट 1 में भी जा सकते हैं, बस 3 सेकंड प्रेस करके रखना पड़ेगा। तो अभी देखिए आउटपुट 1 आ गया। तो ऐसे हम अपने हिसाब से कोई भी आउटपुट को सिलेक्ट कर सकते हैं प्रोग्रामिंग करने के लिए। तो मैं अभी आउटपुट 1 में प्रोग्राम सेट करना चाहता हूं, तो मैं आउटपुट 1 में आ गया।
अभी हम आउटपुट वन में सबवूफर का प्रोग्रामिंग सेट करेंगे। तो चलिए, यह आउटपुट वन का गेन आ गया। आउटपुट वन का गेन को आप पैरामीट्रिक नॉब के द्वारा बढ़ा सकते हैं या घटा सकते हैं। इधर मैंने आउटपुट वन का गेन को जीरो dB ही रखा। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे जाने के लिए मेन मेन्यू का नेक्स्ट पेज बटन प्रेस करना पड़ेगा। जैसे अभी ये फेज आ गया, फेज को आप जीरो डिग्री या वन एटी डिग्री सेट कर सकते हैं। हम इधर जीरो डिग्री सेट किए। फिर नेक्स्ट पेज जाएंगे, उसके बाद ये डिले आ गया। डिले आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। इधर हम डिले को जीरो रखते हैं। क्रॉसओवर सेट करने के लिए हम नेक्स्ट बटन को प्रेस करके क्रॉसओवर पे आ जाएंगे। ये जैसे कि high pass filter, low pass filter है और इसमें और एक भी फंक्शन है, जैसे कि IIR के साथ FIR filter भी है। तो इसको यूटिलाइज करने के लिए आपको कर्सर का नेक्स्ट बटन को दबा के IIR के पास आना पड़ेगा और पैरामीटर नॉब को घुमा के FIR में कन्वर्ट करेंगे। FIR के हाई पास में हमिंग, रेक्टेंगुलर ऐसा फिल्टर्स है, तो आप अपने हिसाब से जो भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं FIR filter ना यूज करके IIR को करना चाहता हूँ, तो मैंने FIR के पास आके IIR को सिलेक्ट कर दिया। तो अभी हाई पास सेटिंग करेंगे और उसका फ्रीक्वेंसी को हमने सबवूफर के लिए 35 हर्ट्ज से स्टार्ट किए। पर अभी 35.1 हर्ट्ज हो गया। अभी उसका स्लोप हम सिलेक्ट करेंगे। स्लोप अभी हमने इधर 24 dB और फिल्टर टाइप लिंक रिले रखे। उसके बाद हम उसका लो पास को सेट करेंगे। लो पास सेट करने के लिए कर्सर को बैक करके हम हाई पास के पास जाके पैरामीटर के नॉब को घुमा के लो पास में कन्वर्ट करेंगे। अभी लो पास सिलेक्ट हो गया।
तो लो पास को हमने 140 करना चाहते हैं, तो अभी हम लो पास को 140 में सिलेक्ट करेंगे। तो अभी 140 हर्ट्ज हो गया और उसका स्लोप 24 dB link relay filter को चूज किए। नेक्स्ट बटन प्रेस करने पर PEQ सेक्शन पे आ जाएगा। PEQ आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। कर्सर को आगे लेके आप ऑन है ये, आप उसको ऑफ कर सकते हैं। PEQ को आप Low-Shelf, High-Shelf ये सब भी सिलेक्ट करके यूज कर सकते हैं। अभी मैं PEQ पे ले आया। आप अपने हिसाब से जो भी फ्रीक्वेंसी सेट करके उसमें PEQ अप्लाई कर सकते हैं। कर्सर को दबाने से वो उसका गेन पे आ जाएगा। आप अपने हिसाब से गेन को सेट कर सकते हैं। कर्सर को और एक बार दबाने से वो बैंडविड्थ पे आ जाएगा। आप अपने हिसाब से बैंडविड्थ को चेंज कर सकते हैं। मैं अभी PEQ में ज़्यादा कुछ नहीं कर रहा हूँ, आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट बटन दबाने से अभी आउटपुट वन का PEQ को ऑन और ऑफ कर सकते हैं। नेक्स्ट बटन प्रेस करने पर आप कंप्रेसर पे आ जाएंगे। कंप्रेसर को सेट करने के लिए ये अभी ऑफ है, आप उसको ऑन कर सकते हैं। ऑन करके हार्ड नी, सॉफ्ट नी, ये सब आप अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं, जो अपने हिसाब से आप कंप्रेसर का टाइप चूज कर सकते हैं। तो उसके बाद नेक्स्ट बटन प्रेस करने से वो थ्रेशोल्ड पॉइंट पे आ जाता है। आप अपने हिसाब से थ्रेशोल्ड पॉइंट को चूज कर सकते हैं, रेशियो चूज कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से अटैक का टाइम भी चेंज कर सकते हैं, आप रिलीज का टाइम भी चेंज कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट बटन को प्रेस करने से वो लिमिटर पे आ जाएगा। लिमिटर को आप ऑन और ऑफ कर सकते हैं। ये है इसका थ्रेशोल्ड पॉइंट, ये है इसका अटैक टाइम, ये है रिलीज टाइम। आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट बटन प्रेस करने पर यह सोर्स सिलेक्शन पे आ जाता है। आप इनपुट ए, इनपुट बी आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं।
इसके बाद नेक्स्ट बटन प्रेस करने पर आप इस चैनल को किस चैनल के साथ लिंक करना चाहते हैं वो आप चैनल लिंक में चैनल लिंक कर सकते हैं। जैसे कि यह अभी आउट टू के साथ लिंक हो सकता है। नेक्स्ट बटन पर नेक्स्ट प्रेस करने से वो अभी पे चैनल कॉपी पे आ जाता है। आप जो भी चीज़ इस पे सेट किए हैं वो जो और कोई चैनल पे आप कॉपी कर सकते हैं। ये जो प्रोग्राम हमने सेट किया है हम उसको सेव करने के लिए इसको सेव एंटर बटन को प्रेस करना पड़ेगा। जैसे कि अभी यूजर वन प्रोग्राम वन करके आया है, सेव करने के लिए हम उसको येस करेंगे, उसके बाद एंटर बटन को प्रेस करेंगे। तो अभी ये अभी स्टोर हो गया है। आप इसको भी चाहे तो अपना नाम भी चेंज कर सकते, जैसे कि पैरामीटर नॉब को घुमा के आप नाम चेंज कर सकते हैं और क्रॉजर के बटन को दबा के आप डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन पे जा सकते हैं। तो जो भी आप चेंजेस करेंगे उसके बाद आपको सेव का बटन को प्रेस करना पड़ेगा और सेव को येस करके आप उसको एंटर करना पड़ेगा। अभी चैनल नंबर फोर पे हम टॉप सेट करेंगे। गेन को जीरो dB सेट करना है, फेज को जीरो डिग्री सेट करना है, डिले को कुछ नहीं हम सेट करेंगे, जीरो ही रखना है। हाई पास को हम अभी सेवेंटी हर्ट्ज पे फ्रीक्वेंसी पे सेट करना है। उसके बाद उसका स्लोप को हम 24 dB रखेंगे और फिल्टर को लिंक रिले रखेंगे। यह भी इसका हाई पास सेट हो गया। अभी हम उसका लो पास सेट करेंगे। लो पास को मैं फ्रीक्वेंसी को मैंने 20,200 हर्ट्ज रखा।
उसका स्लोप को मैंने 24 dB रखा और फिल्टर को लिंक रिले रखा। अब ये चार नंबर वाला आउटपुट टॉप के लिए सेट हो गया। ऐसे ही आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। अभी आप उसको सेव करने के लिए सेव एंटर बटन को प्रेस करना पड़ेगा और उसके बाद येस करना पड़ेगा। अभी ये सेव हो गया है। तो आप अपने हिसाब से बेस, टॉप या जो भी चैनल में जो भी सेट जो सेट करना चाहते हैं आप सेट कर सकते हैं। स्टोर किए गए प्रोग्राम को यूज करने के लिए आपको रिकॉल बटन को प्रेस करना पड़ेगा। रिकॉल बटन को प्रेस करने के बाद जैसे लोड यूजर प्रोग्राम करके आएगा। पैरामीटर नॉब के थ्रू आप अपने प्रोग्राम को सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको एंटर बटन को प्रेस करना पड़ेगा। तो अभी वो प्रोग्राम लोड हो गया, तो उसको आप अभी यूज कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।